नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। जैसा कि हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी सहायिकाओं को प्रमोशन को लेकर जो है कि बड़ी खबर निकल कर आ रही है। हम आपको बता दें कि हर परियोजना में कितने पद खाली हैं और जो है कि कितने पद जो है कि आंगनबाड़ी वर्कर के, कितने पद सहायिका के खाली हैं, किस तरह से भरा जाएगा, ये जो है कि पूरे हम डिटेल से देखेंगे। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि स्क्रीन पे आपको हेडलाइन दिख रहा होगा कि सहायिकाओं को जगी प्रमोशन की उम्मीदें, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी सहायिकाओं को प्रमोशन की उम्मीदें जगी हैं। क्या बताया जा रहा है कि रिक्त 720 आंगनबाड़ी वर्कर के सापेक्ष आधे पदों पर जो है कि किया जाएगा प्रतिचयन। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि 720 पद जो है कि आंगनबाड़ी वर्कर के खाली हैं, जिसमें से आधे पदों पे जो है कि आंगनबाड़ी सहायिकाओं का प्रमोशन किया जाएगा, तो आधे पदों पे जो है कि सीधी भर्ती की जाएगी। पहले जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिकाओं का जो है कि प्रमोशन किया जाएगा आधे पदों पे, उसके बाद जो है कि आधे पदों पे नोटिफिकेशन जारी करके इसकी सीधी भर्ती की जाएगी। आइए यहाँ पे देखते हैं इसको हम पूरे विस्तार से। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि सीतापुर की कई साल से प्रमोशन का इंतजार कर रही आंगनबाड़ी सहायिकाओं के लिए अच्छी खबर। बाल विकास परियोजना में रिक्त आंगनबाड़ी वर्करों और सहायिकाओं की नियुक्ति से पहले सहायिकाओं का वर्कर के पद पर प्रतिचयन किया जाएगा। 20 परियोजना में रिक्त 720 वर्करों के सापेक्ष आधे पदों पर प्रतिचयन होना है। इसके बाद रिक्त पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जिले में 20 बाल विकास परियोजना के अधीन बयालीस सौ बत्तीस आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहे हैं। इनमें से बयालीस सौ बत्तीस आंगनबाड़ी वर्करों के स्वीकृत पदों के सापेक्ष पैंतीस सौ बारह पद ही जो है कि भरे हैं। इस तरह से 720 पद जो है कि रिक्त है। साथ ही आंगनबाड़ी सहायिकाओं के स्वीकृति छत्तीस सौ तैंतालीस पद के सापेक्ष तीन हज़ार बाईस पद जो है कि भरे हैं। 621 पद जो है कि रिक्त हैं। बहुत समय से सहायिकाओं को वर्कर के पद पर प्रमोशन नहीं किया गया है, इससे इन्हें इसका बेसब्री से इंतजार था। शासन ने वर्कर और सहायिकाओं के रिक्त पद भरने के लिए शासनादेश भी जारी कर दिया है। उसके बाद जो है कि हम आपको बता दें कि यहाँ पे ये 20 परियोजनाओं की लिस्ट जारी किए गए हैं कि किस परियोजना में कितने वर्कर के रिक्त पद खाली हैं और कितने सहायिकाओं के रिक्त पद खाली हैं, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। जो लिस्ट जारी करके बताया गया है कि किसमें कितने पद खाली हैं और उसके आधे पद जो है कि आंगनबाड़ी बहनों का जो है कि प्रमोशन करके भरा जाएगा, तो आधे पदों पे जो है कि सीधी भर्ती की जाएगी नोटिफिकेशन जारी करके। उसके बाद आइए यहाँ पे देखते हैं जिला कार्यक्रम अधिकारी का क्या बयान आया है कि परियोजनावार रिक्त आंगनबाड़ी वर्करों के आधे पदों पर निर्धारित योग्यता और आरक्षण के अनुसार सहायिकाओं का प्रतिचयन किया जाएगा। इसके बाद जो है कि रिक्त वर्करों और सहायिकाओं के पदों पर नियुक्ति के लिए नोटिफिकेशन निकाला जाएगा। पूर्व में निकले निकाले गए नोट विज्ञापन को शासनादेश के अनुसार जो है कि निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी। ये मनोज कुमार राव जिला कार्यक्रम अधिकारी के तरफ से ये जो है कि बयान दिया गया है और जो है कि कहा गया है जो पहले में नोटिफिकेशन निकाला गया था उसको जो है कि निरस्त किया जाएगा और जो है कि पहले आंगनबाड़ी बहनों का यहाँ पे प्रमोशन करने के बाद जो है कि नोटिफिकेशन जारी करके आधे पदों के लिए जो है कि सीधी भर्ती के नोटिफिकेशन निकाले जाएंगे और जो है कि भर्ती इस तरह से जो है कि कराए जाएंगे। तो ये आंगनबाड़ी सहायिकाओं के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है कि आंगनबाड़ी सहायिकाओं का जो है कि सीधे जो है कि प्रमोशन किया जाएगा। इसके लिए जो है कि यहाँ पे ये शासनादेश जारी करके इसकी जो है कि जानकारी दी गई है, जो कि हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।